हम मरीजों को क्या ठीक करेंगे मंत्री जी हमारे तो डॉक्टर बिमार हो रहे हैं कभी डेंगल कभी मलेरिया और कभी जॉन्डिस से यह स्थिती है यहीं दोर बनाने वाले हैं जब आप एक उगली उठाते हैं तुछी उगली तुम्हारी पर अप उठती है प्रस्ताचार की चन्नी नहीं रही है अगर यह जवाब आता तो वाकई मुझे लगता कि आपके विभाग को कोई जानकारी और सही में आप सरकार की और जनता के लोगों के लिए कुछ काम कर रहे हैं कि हम 20 सेनी के चिकिस्तिकों को 5 लाग रुपय तक रिवर्स बिटिंग से दे रहे हैं आज तक फियास में नहीं हुआ है क्या सरकार दीजी अपनी के पद को चेंज करके आईएस ऑफिसर से हता करके एक दॉक्तर जो जो विभाग के बारे में पूरी जानकारी रखता हो उसको वहां पे बिठाएगी या नहीं बिठाएगी कुत्तर प्रदेश सरकार ने कैबिनेट से पास किया है और इसको हमने नेडे लागू किया है उसके अच्छे परिडाम आ रहे है कहीं को दिक्कत नहीं है मैं आपका अभार विक्त करना चाहूंगी कि आपने मुझे प्रश्न पूछने का उसर दिया मेरा प्रश्न हमारे स्वास्त विभाग के मंत्री जी से है कि गंभीर बिमारियों से पेड़ित मरीजों के लिए सरकार के द्वारा क्या योजनाई बनाए गई है उसके रोगठाम के लिए हमारे गरीब जनता की मदद के लिए अध्यक जी बड़ा ही निराशापूर ने जवाब आया है मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि जब-जब सत्र में पिछले धाई वर्शों में आपके विभाग के द्वारा जब भी फ्रश्न पूछे गए हैं तो आपका एक सेम आंसर है कि हमने इतने जिला हस्पिताल, इतने मेडिकल कॉलेज, इतनी डैलिसिस की मशीन, इतने एंबुलेंस अध्यक जी मेरा बड़ा यह सवाल था और अगर आपने यह बताया है कि आपके इतने जिला हस्पिताल, इतने मेडिकल कॉलेजे हैं तो मैं इस सदन के माध्यम से जौनपुर से जो मारा मिडिकल कॉलेज उसकी कुछ पिच्चर है वो आपको दिखाना चाहूंगी कि जहाँ पे काला पानी तैर रहा है जो बिल्डिंग्स है वो बनने से पहले खंड हैर हो चुकी है ये सिती है और आप इसे गिना करके जवाब देना चाहते हैं कि आप अपने विभाद में क्या कारे कर रहे हैं मैं ये टेबल कर दूँगी अध्यक जी ताकि ये मंत्री जी के पास जो असली पिक्चर्स है वो पहुचे और उन्हें पता चले कि जो बार-बार आप ये कहते हैं कि हमने medical colleges बना दिये जिला स्पताल बना दिये उन जिला स्पतालों और medical colleges की क्या सिती है कुश दिन पहले वहाँ कि बच्चे धरना दे रहे थे जिने हम देश का भविष्य और आगे medical colleges में इसे doctor देखने वाले हैं आज उनके पास ना शुद्ध पेजल है ना बिजली है ना पानी है हम मरीजों को क्या ठीक करेंगे मंत्री जी हमारे तो डॉक्टर बिमार हो रहे हैं कभी डेंगल, कभी मलेरिया और कभी जॉन्डिस से ये स्थिती है अदेख जी, it is really shame for the UP Health Minister and the Department of Health Ministry और आज सेंटल में तीसरे टेनियर के बाद भी अगर मेडिकल कॉलोजिस की ये स्थिती है is definitely a shame for this सरकार कि आप इस तरही के किस्थिती लाकर के रखी है आपने अद्यव जी, जवाब में इन्हें ये देना चाहिए था कि गंभीर बिमारियों के लिए जो हमारे डॉक्टर्स होते हैं, चाहे वो पलिएटिव मेडिसिन के डॉक्टर्स हो, चाहे आपके ओंको सर्जिन्स हो, ओंको लोजिस्ट हो, गानेको लोजिस्ट हो, निूरो एनसीशे डिपार्टमेंट के डॉक्टर्स हो, चाहे आपके कार्डियो सर्जिन्स हो, सीटी व जनता के लोगों के लिए कुछ काम कर रहे हैं हद्यक जी मैं वापर से अपने प्रशनों पर आऊंगी कि मंत्री जी सिर्फ और सिर्फ आपसे दो प्रशन हैं और उसके उत्तर गोल गोल ना घुमा करके सीधी तरीके से बस बता दीजे कि आज उत्तर प्रदेश कैंसर जैसी ब 2,0,0,000 पर आएड़ा वर्लाक मरीज आपके बढ़ते हैं और इन गरीब मरीजों के पास ना तो पैसा है इलाज कराने के लिए और ना अस्पतालों में बेड़ इन परिस्तिव किसी प्राइवेट अस्पताल में जाता है बड़ा-बड़ा इस्टिमेट मिलता है क्या सरकार कैंसर के सारे उत्रपिदेश के मरीजों को उनका जो इस्सिमेट जहां से भी बन करके आता है उसका एक मुस्बे पैसा उपलब्द कराएगी कि नहीं कराएगी मेरा दूसरा सवाल है मंत्री जी कि आज जब आपने जवाब नहीं दिया कि आपके पास सूपर स्पेशियालिटी के डॉक्टर्स कितने बढ़ गए हैं पेशिंट्स के अनुपात में वेंटिलेटर और आईसियू कितने हैं तो इन परिस्थितियों में जितने भी आपके प्र करते रहते हैं तो आईसियू और वेंटिलेटर क्योंकि ये ऐसे मरीज होते हैं इनके पास समय नहीं होता है मंत्री जी अगर एक्सिदेंट हो गया आज बीपी बढ़ गया और ब्रेंड हैमरेज हो गया तो तुरंद उसका ऑपरेशन होना है लेकिर उनके पास पैसा नहीं ह प्रिजास दिलाने के लिए क्या सरकार काम करेगी बहुत-बहुत धरनेवाद है माने उपको फंदी आपका जो सवाल था कि उत्तर प्रदेश सरकार गंभीर बिमार्यों से पीडिक मरीजों के उम्रती दर्कों घटाने के लिए क्या काम करें हमने इस समझ में इस पस्त जव की लगाताथ उच्चों की तीक इसा बैवस्ता देने का का म किया है जहां तक गंभीर मरीजों के धना-भाव का सवाल है इसके लिए मानिंप धानमंत्री जी की दुनिया की सबसे बड़ी योजना आसमान भारत हुट-प्रदेश में लागू और मैं सदन को बताना चाहता हूँ जी पूरे भारत भर्त में उत्तर प्रदेश नमबर एक पर है आईसमान भारत कार्ड बनाने में और हमने फरकारी अस्पतालों के साथ साथ प्राइवेट अस्पतालों वो भी उसमें चिन्हित किया है इस्टेट किया है वहां भी हम निशुल्क इलाज द हमारे पास एक सो आट की है और इनको हम लगातार मरीज को अस्पतालों तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं डालेसिस की चिंता हम आप मानि सद्दस ने की डालेसिस के बारे में उत्तर प्रदेश में इससे पहले जिला इस तर पर डालेसिस नहीं होते बड़े सहरों में ख्याना पर डिस्टिक हास्पिटल में दस वेडार उपलब्द हैं जिससे डालेसिस की सुद्दा हम दे पार हैं एक अत्तर हमारे जिला चिक साले हैं जहां सिटी स्केंट की सुद्दा पहली बार दे पार हैं पहले डिस्टिक हास्पिटल में सिटी स्केंट की सुद्दा न कि पिवी से मक्ट जिराने के लिए हम उनको गोध भी ले रहे हमारे सभी अःविकारी हमारे मानी ड़ाय गण्ड हमारे जन्परतिधी गण्ड और उनको कोछल सामिग्री भी उपउलब कर आ रहे चिंपट करा रहें त्य नी के सभी तर्शिरी केर्टी सुधायं उपलब्द कराने जा रहे हैं जहां तक स्पेस्टिक सवाल पैंसर से पीरिक मरीजों के लिए हैं हम आपको बताना चाहते हैं आईसमान भारत कार्ड के साथ साथ मानी प्रधानमंत्री जी की जो अपना निधी है और मुखमंत्री जी जारी करते हैं गंभीर मरीजों के लिए पहली बार दोनों जगह में कह सकता हूं कि मानी सदस बैठें विपच्चि के भी अगर सही बोलेंगे तो पहली बार मुखमंत्री साहता का उससे पहली बार की बड़ी से जाने को भी मरीज मांता ह इसमें कोई अक्तश्यव नहीं है कोई भी इसमें विधाजन नहीं है जो भी मरीज मानता है उसको आवस्टता अंसार धंदा सुपलब कराई जाती है उसमें जाति धर्म संप्रदाइक धंपो हम लोगों नहीं देखा है आप लिश्ट उठा करके देखेंगे बड़ी संख्या में मुखमत्री साहता कोच से हमने साहता दंभीर रोगों से तीडिक मरीजों को प्रदान किया है जिन्हों ने दिमांद किया है और यह भी मैं बताना चाहता हूं यहां तक एक सवाल प्रसंद में विस्तार से आपने बोला जॉन पूर्ट के मेडिकल कालिस के बारे में वैस आप सुनेजी पूर रे सुनेजे पूर्बागए रे सुनेजे फे इतर सुनेIES पूर्ट का मेडिकल सुने अरे बैठो ना तुम अरे सुनो भया बिढ़ाए इतपान भतिजिए रे बैठो प्लीस फ्रू कहां किया और कि धिजिन्म में बनना बना सुरुँ आपाना सुरू देख लोगा वो अनुची दूगा दो आदा देगा है अचले मा तो निकाल दिया जिता निकाल देगा आद्जी जान पूर का मेघकल कालेज भाई साब लोगों की सरकार में बनना शुरूआ और उसमें पेंदर मिला ताता कंपनी को ताता कंपनी के अधिकारियों को जवरस्ती बलाक एक बेक्तिकों इनों ने काम दिला दिया और वो भगोरा साबीत को भाग गया और काम की गुर्वत्ता को पैसे लूट करके खा गया उसकी जाच चल रही है यही लोग बनाने वाले हैं यही लोग बनाने वाले हैं जब आप एक उगली उठाते हैं तुथी उगली तुम्हारी पर उठती है प्रस्ताचार की जननी रही है पहली बार भारती दंता पारती की सर्कार में स्वास से वाएं उच्छ कोंच की हम लोग पदार कर रहे हैं आप जो चिकिस्तक हैं समझ भाएंगे जो जाच भी कराएंगे और जेल भी भेजेंगे कोई बचे देने दस्ताचारी अज़र जी मानी सदे से सोई चिकिस्तक है पूरे भारत के जिहास में पहली बार हो रहा है कि हम 20 सेनी के चिकिस्तकों को पाच लाक रुपए तक रिवर्स बिटिंग के ते रहा है तो कुछ इन्हों ने बोला नहीं लिखा जाएगा ऐसे नहीं है कि कोई भी पीछ में ख़लाओ के बोला शुरू कर देगा डॉक्टर आगे नहीं बैटे जिनका प्रशन है बस लास्ट प्रशों पूचेंगे बस अधिक्ष्ट कौने में दोशी मंत्री जी को नहीं ठेर होंग क्योंकि डिरेक्टर जर्नल ओफ मेडिकल एडुकेशन एक समय था कि एक डॉक्टर को नियुक्त किया जाता था उस पद पर क्योंकि आज अगर इस सरकार को लगता है कि गूगल खोल करके आप डॉक्टर बन जाएंगे और आपको इस विभात के बारे में A to Z सब पता चल ज प्रशन पूछना चाहूंगी कि क्या सरकार दीजी अपनी के पद को चेंज करके आई एस ऑफिसर से हता करके एक डॉक्तर जो जुविभात के बारे में पूरी जानकारी रखता हो उसको वहां पर बिठाएगी या नहीं बिठाएगी सवाल तो ये स्वासी विभाक से इनों लगाया है सवाल इनों चिक्सा सिच्छा का पूछा है लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ कुत्र प्रदेश सरकार ने कैबिनेट से पास किया है और इसको हमने निवडे लागू किया है उसके अच्छे परिडाम आ रहे हैं कहीं को दिक्कत नहीं है